Hello friends, welcome to Beena's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं गाजर का हलवा। इस गाजर के हलवे को ना ही हमने घिस के बनाया है और बिना मावे के ही हमने इसे बना के तैयार किया है, पर बिन मावे के ही ये बिल्कुल मावे जैसा टेस्ट वाला गाजर का हलवा बना है। बिल्कुल ये हलवाई स्टाइल बन करके तैयार हुआ है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। गाजर के हलवे को बनाने के लिए हमने यहाँ पे आधा किलो गाजर ले लिया है और इसे हम छील लेते हैं। तो पहले हमने इसे अच्छी तरह से धो लिया है, जिससे कि इसका मिट्टी जो है वो निकल जाएगा और इसे अच्छी तरह से हम इस तरह से पील कर लेते हैं। पील करने के बाद हम इसे अच्छी तरह से फिर से पानी से धो लेंगे और इसे फिर हम काट लेते हैं। गाजर अगर मोटी हो तो इसे हम बीच से इस तरह से काट लेते हैं। इस तरह से काट लेने से जब हम इसे मिक्सर में पीसेंगे तो ये बिल्कुल मोटे-मोटे नहीं रहेंगे और अच्छी तरह से ये आसानी से पिस जाते हैं। आप देख सकते हैं हमने हलवा बनाने के लिए बिल्कुल लाल लाल गाजर का यूज़ किया है। इससे इसका जो स्वाद है वो बहुत ही अच्छा आता है और कलर भी बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरह से हमने सारे गाजर को काट लिया है। तो अब हम इसे पीस लेते हैं। तो इसे हम मिक्सर में थोड़ा-थोड़ा करके पीसेंगे, एक बार में पूरा हमें नहीं, नहीं पीसना है। थोड़ा-थोड़ा पीसेंगे और बीच-बीच में चम्मच से हम इसे चलाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से पिस जाएंगे। तो ये हमारा गाजर बिल्कुल तैयार हो चुका है। बिना घिसे हमने इसे कम मेहनत में तैयार कर लिया है। तो अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में हमने दो बड़े चम्मच घी डाल दिए हैं और अब हम इसमें पिसा हुआ गाजर का पेस्ट डाल लेते हैं। गाजर को बिल्कुल फाइन पेस्ट जैसा हमने नहीं बनाया है, आप देख सकते हैं ये। और अब इसे हम चलाते हुए थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं। गाजर को जब हम घी के साथ भूनते हैं तो इसका जो स्वाद है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। बिल्कुल जैसे हलवाई के पास जो मिलती है हलवा, उसका जैसा स्वाद इसका आ जाता है। बिल्कुल ही जैसे हम घर में बनाते हैं उबला उबला जैसा ये नहीं लगेगा, बिल्कुल ये अच्छा टेस्ट में बन करके तैयार होगा। तो इसी तरह से हम इसे चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है, वरना गाजर का जो टेस्ट है वो भी बहुत अच्छा नहीं आता है। तो इस तरह से बीच-बीच में हम इसे चलाते हुए और इस तरह से इसे हमने भून लिया है। तो अब हम इसमें दूध डालेंगे और इसे बॉईल करते हैं। तो एक ग्लास दूध हमने इसमें डाल लिया है और अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। दूध डालने के बाद इसे हमें थोड़ी देर के लिए बॉईल करने के लिए रखना है। तो तब तक हम इसे बॉईल करेंगे जब तक कि दूध पूरी तरह से सूख ना जाए। तो और बीच-बीच में हम इसे चलाएंगे।
गाजर को हम दूध के साथ बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं और तब तक हम यहाँ पे एक दूसरा पैन ले लेते हैं और इसमें हम एक से डेढ़ चम्मच घी डाल लेते हैं। घी हमारा मेल्ट हो चुका है। इसमें हम तीन बड़े चम्मच दूध डाल देंगे और अब हम इसमें छः चम्मच मिल्क पाउडर डाल लेते हैं और इसे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। अच्छी तरह से हम इसे चलाते रहेंगे जिससे कि ये बिल्कुल मावे की जैसा बन जाएगा। तो हमें इसे बनाने के लिए बाज़ार से मावा लाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। आप देख सकते हैं बस तीन इंग्रेडिएंट्स से ये मावा जो है वो झटपट बन के तैयार हो गया है। बिना मावा के ही हमने यहाँ घर पे मावा बना लिया है और ये बहुत ही आसानी से दो मिनट में बन के तैयार हो गया है। तो ये हमारा मावा तैयार हो चुका है। तो अब गाजर के हलवे को हम चेक कर लेते हैं। तो ये हलवे से भी दूध जो है वो अच्छी तरह से सूख चुका है। तो अब हम इसमें चीनी डाल लेंगे। चीनी हम इसमें 70 से 80 ग्राम तक डाल देते हैं और इसमें दो चम्मच घी भी डालेंगे। चीनी आप अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी और घी डालने से ये जो हलवा का जो टेस्ट तो अच्छा आता ही है और कलर भी बहुत ही ज़्यादा निखर के आता है। तो इसे हमें मिक्स कर लेना है और इसे हम थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं। आप देखेंगे चीनी थोड़ी देर में मेल्ट होने लग जाती है तो इसे बिल्कुल अच्छी तरह से हम चलाते हुए पका लेते हैं। थोड़ी देर के चला के पकाने के बाद आप देखेंगे बिल्कुल ये हलवा जो है वो हल्का ड्राई हो चुका है। तो अब हम लास्ट में इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। हमने यहाँ पे काजू, बादाम और किशमिश डाल लिया है। आप चाहें तो इसमें अपने पसंद से ड्राई फ्रूट्स कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हमने इसमें वन फोर्थ टी स्पून इलायची का पाउडर डाल लिया है। इलायची को कूट के हमने इसमें डाल लिया है और जो हमने मावा बनाया था उसे भी हमने डाल लिया है। इस मावे से इस हलवे का जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बढ़ के आता है, बिल्कुल जैसे हलवाई जैसे बनाते हैं उसी तरह का इसका स्वाद आता है। तो इसे हम मिला लेते हैं और अब हम इसे और दो मिनट के लिए पका लेते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह लगातार चलाते हुए हमें इसे पका लेना है। आप देख सकते हैं हलवे से जो घी है वो बिल्कुल अच्छी तरह से सेपरेट होने लगा है, यानी हमारा जो हलवा है बहुत ही अच्छा और बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो आप ये देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही अच्छा आया और इसका टेस्ट जो है वो लाजवाब है। आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें और कमेंट करके बताएँ कि ये कैसी बनी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन ज़रूर दबाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.